दोस्तों, कुछ महीने पहले जब नए पार्लियामेंट को बनाया गया था और उसका उद्घाटन किया गया था तो उस पार्लियामेंट में akhand bharat के नक्शे को भी लगाया गया है। अगर मैं बात करूं मोहन भागवत की, जो कि आरएसएस के प्रमुख है, उन्होंने हरिद्वार में एक सभा को संबोधित करते हुए ये बयान दिया था कि आने वाले 15 सालों में भारत akhand bharat बन जाएगा। इसके बाद से न्यूज़ में इसको लेकर काफ़ी डिबेट शुरू हो गई थी और डिबेट इस बात को लेकर के थी कि यहाँ किस akhand bharat की बात की गई है। अब जैसा मैंने कहा, यहाँ किस akhand bharat की बात की गई है, तो इस चीज़ पर ध्यान दीजिए, क्योंकि जब भी हम akhand bharat का नाम सुनते हैं तो हमारे मन में एक ऐसा नक्शा तैयार हो जाता है भारत का, जिसकी सीमा अफगानिस्तान से ईरान तक फैल जाती है। लेकिन आपका ये जानना बिल्कुल जरूरी है कि akhand bharat खाली यही एक नहीं है, akhand bharat के और भी कई कॉन्सेप्ट हैं। वो क्या है वो इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही जिस प्रकार पूरी दुनिया में भारत एक ऐसा देश है जहां पे हर भारतीय akhand bharat का सपना देखता है, दुनिया के और ऐसे कौन से देश हैं जो पहले के टाइम पर अखंड हुआ करते थे और आज वही देश बहुत से टुकड़ों में है और वहाँ के लोग अपने देशों को अखंड करने के लिए कई सपने भी देखते हैं, साथ ही प्रयास भी करते हैं। साथ ही बहुत से लोग ये भी सोचते होंगे कि अगर हम पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे बहुत सारे देशों पे हमला करके उन्हें जीत ले तो इससे हम akhand bharat बना सकते हैं, लेकिन इस प्रकार से akhand bharat आज के टाइम पे कभी नहीं बन सकता है। तो ऐसे कौन सा तरीका है जिसके द्वारा akhand bharat को बनाया जा सकता है, वो जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं कि akhand bharat के कितने कॉन्सेप्ट है। भारत में रहने वाले कई लोग ऐसा कहते हैं कि अगर भारत में पाकिस्तान और बांग्लादेश को मिला दिया जाए तो akhand bharat बन जाएगा। बहुत से लोग कहते हैं पीओके और सीओके यानी चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर को मिला दिया जाए तो akhand bharat बन जाएगा। ऐसे और भी कितने कॉन्सेप्ट है akhand bharat के, वो सब पहले जानते हैं। पहला वो akhand bharat जो पहले का टाइम का भारत था, जिसमें अफगानिस्तान से लेके दक्षिण में श्रीलंका और पूर्व में म्यांमार तक का समावेश होता था। दूसरा वो akhand bharat जिसमें से 1947 के समय में पाकिस्तान और 1971 में बांग्लादेश को अलग कर दिया गया। तीसरा वो akhand bharat जिसमें पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर यानी पीओके और चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर आता है। चौथा वो akhand bharat जिसमें अफगानिस्तान, तिब्बत, श्रीलंका, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार के साथ साथ थाईलैंड, कंबोडिया और ईरान का भी समावेश होता है। तो चलिए, ये तो बात हुई akhand bharat के कॉन्सेप्ट के बारे में। लेकिन अगर हम बात करें कि पूरी दुनिया में जिस प्रकार भारत एक ऐसा देश है जहां पे हर एक भारतीय akhand bharat का सपना देखता है, उसी प्रकार पूरी दुनिया में और ऐसा कौन से देश हैं जो पहले के टाइम पे अखंड हुआ करते थे लेकिन आज बहुत से देशों के टुकड़े में बंट चुके हैं। तो उसमें बात करें पहले रशिया की। दरअसल रशिया 1900 के दशक में यूएसएसआर हुआ करता था, लेकिन यूएसएसआर 15 देशों में बांट दिया गया, जिसके कारण आए दिन रशिया संपूर्ण यूएसएसआर के लिए प्रयास भी करता है। यूक्रेन भी रूस का ही भाग हुआ करता था, जिसे रशिया अपने में मिलाना चाहता है, जिसके कारण आज रशिया और यूक्रेन में युद्ध छिड़ा हुआ है। अगर आप एक नज़र में देखोगे तो रूस फिर से यूएसएसआर बनने के लिए कई प्रयास कर रहा है, लेकिन भारत, भारत में ऐसे कोई भी प्रयास नहीं किए जा रहे। साथ ही बात करें चाइना की, तो चाइना खुद साउथ चाइना सी के कई एरिए जो फिलीपींस और वियतनाम में आते हैं उन पर दावा करता है और ये कहता है कि उनके पूर्वज कभी इस भाग पर राज किया करते थे।
जिसका उसके पास कोई प्रूफ भी नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें कि आखिर akhand bharat कैसे बन सकता है, क्या हम पाकिस्तान, बांग्लादेश इन सब पे हमला करके इनके सीमाओं को जीत ले और भारत में समावेश कर ले तो akhand bharat बन जाएगा? तो ये आजकल के टाइम पे पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन है वो पूरे सब देशों के ऊपर होता है। अगर कोई भी देश ऐसा कुछ भी करता है तो उस पर बहुत सारे बैन लग जाते हैं और उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आ जाती है, जिसके कारण किसी भी देश पर हमला करके उसे जीतना आजकल के टाइम पे पॉसिबल ही नहीं है। तो ऐसे तो akhand bharat बन ही नहीं सकता, लेकिन इसे बनाया जा सकता है एक तरीके के द्वारा। ये तरीका क्या है इसे भी जानते हैं। akhand bharat बनाने का एक तरीका है यूनियन बनाकर। बहुत सारे कॉन्टिनेंट यानी महाद्वीपों के अपने यूनियन होते हैं, जैसे अमेरिका का american union, यूरोप का यूरोपियन यूनियन, अफ्रीका का african union. अब होता क्या है, जैसे अमेरिका का यूनियन है उसमें अमेरिका, कनाडा, ब्राजील ये सभी देश जो है वो american union में आते हैं। इन सभी देशों की सीमाएं खुली होती है, ट्रेड आसानी से हो जाता है, सभी लोग बिना वीज़ा पासपोर्ट के एक दूसरे के देश में जा सकते हैं, लेकिन इन सभी देशों के अपने प्राइम मिनिस्टर होते हैं। इस प्रकार से यूनियन बना के ये लोग एक साथ जुड़े रहते हैं। लेकिन अगर एशिया में अगर akhand bharat का यूनियन बनाया भी जाए तो इससे हम सबको पता है बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। भारत की सीमा बंद होने के बावजूद भी पाकिस्तान से आए दिन हमले होते रहते हैं। अगर यूनियन बना दिया जाएगा तो सारी सीमाएं खुल जाएगी, जिसके वजह से भारत में आए दिन हमले होंगे और ऐसा समझ लीजिए भारत पूरा बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि अफगानिस्तान में तालिबान है और पाकिस्तान ये हमला कर करके पूरे भारत को ख़त्म कर सकते हैं, जिसके कारण भारत को इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम भी होगी। इसलिए akhand bharat बनाना बहुत ही मुश्किल का काम है। वैसे आप क्या सोचते हैं, इस पर आपकी क्या राय है, आप कमेंट करें, subscribe फॉर मोर वीडियोज़।